नर्मदा मैया की, संस्कारधानी बालों की। मंच पर विराजमान गोपाल जी ने सही कहा, कल्प वृक्ष कहूं कि कामधेनु। आपको याद होगा मित्रों, एक जमाना था तब पांच करोड़ रुपए की सड़क के लिए भी तरस जाते थे, और आज एक जमाना है कि एक झटके में पांच हजार करोड़ की सड़कें लेके वो आए हैं। ऐसे हमारे भूतल परिवहन मंत्री, कल्पनाशील मस्तिष्क के धनी आदरणीय श्रीमान नितिन गडकरी जी, मेरे मित्रों दिल से, अंतरात्मा से उनका आभार प्रकट करने के लिए दोनों हाथ ऊपर उठा के तालियां बजा के स्वागत कीजिए नितिन जी का, वंदन कीजिए नितिन जी का, अभिनंदन कीजिए नितिन जी का। नितिन जी, सचमुच में ये फॉर्मल स्पीच नहीं है, मैं संस्कारधानी की ओर से, मध्य प्रदेश की जनता की ओर से आपका अभिनंदन करता हूं। जो असंभव था उसको आपने संभव करके दिखाया है। और सचमुच में ये रिंग रोड नहीं है, ये जबलपुर के सर्वांगीण विकास की गारंटी है। नोट करके रख लेना, केवल रिंग रोड नहीं है। और रिंग रोड की अद्भुत कल्पना उन्होंने की, राकेश जी ने की, हमारे केंद्रीय मंत्री खाद्य प्रसंस्करण उद्योग और जल शक्ति आदरणीय श्रीमान प्रहलाद पटेल जी, मध्य प्रदेश सरकार के पी डब्ल्यू डी मंत्री आदरणीय गोपाल भार्गव जी, इस क्षेत्र के यशस्वी और लोकप्रिय सांसद जिन्होंने सबसे लंबा फ्लाईओवर भी बनवा लिया और सबसे लंबा सबसे बड़ा रिंग रोड भी बनवा लिया, भाई राकेश सिंह जी, हमारे यशस्वी सांसद उदय प्रताप सिंह जी, राज्यसभा के हमारे सांसद आदरणीय विवेक कृष्ण तनखा जी, राज्यसभा की हमारी संसद सदस्य बहन श्रीमती सुमित्रा वाल्मीकि जी, कैलाश जी भी बैठे हैं क्या? हाँ Kailash ji, old is gold. <laughs> Kailash ji भी हमारे विराजमान है। कैलाश सोनी जी, हमारे वरिष्ठ नेता विधायक आदरणीय अजय विश्नोई जी, पनागर के हमारे विधायक भाई सुशील तिवारी जी, कैंट के हमारे लोकप्रिय विधायक अशोक रोहन जी, सिहोरा की लोकप्रिय विधायिका बहन नंदिनी मरावी जी, वर्गी के हमारे विधायक आदरणीय संजय यादव जी, जबलपुर उत्तर से हमारे विधायक भाई विनय सक्सेना जी, नगर निगम के मेयर जगत बहादुर सिंह जी, भाई सुभाष तिवारी जी, जी एस ठाकुर जी, संतोष बरखड़े जी जिला पंचायत के अध्यक्ष, और आज यहां उपस्थित मेरे प्रिय बहनों, भाइयों और भांजे और भांजियों, दोनों हाथ जोड़ के आप सबको राम राम, आप सबको प्रणाम। ये रिंग रोड आज नहीं, आने वाले वर्षों में आप देखेंगे इसके लाभ क्या क्या है। ये केवल रिंग रोड नहीं है, सचमुच में छह तरफ छह राष्ट्रीय राजमार्गों को आपस में जोड़ने वाला एक ऐसा रोड है जो केवल जबलपुर के यातायात को निर्विवाद नहीं करेगा। यातायात और परिवहन की सुविधा तो निर्विघ्न संपन्न होगी ही, लेकिन विकास को ये नई दिशा देगा। आपको ध्यान है कि हमारे यहां औद्योगिक विकास की अनंत संभावनाएं विराजमान हैं, लेकिन रिंग रोड नहीं था और इसलिए हमारा विकास केवल एक ओर सीमित रह जाता था। रिंग रोड से जबलपुर शहर का कंजेशन कम होगा, प्रदूषण का स्तर कम होगा, जिंदगी जीने के स्तर में सुधार होगा। इस रिंग रोड के कारण ऑर्डिनेंस फैक्ट्री और रक्षा क्षेत्र और नर्मदा नदी मैया के कारण शहर का पूर्व दक्षिण दिशा में विकास नहीं हो पा रहा था। अब उस विकास के नए द्वार ये रिंग रोड खोल देगा। इस रिंग रोड के कारण transport hub, inter state inter state station, fuel station plan किए जा सकेंगे, नए भंडारण विकसित हो सकेंगे। नए रिंग रोड पर जबलपुर के लिए सर्व सुविधायुक्त लॉजिस्टिक हब बनाया जा सकेगा। आदरणीय गडकरी जी, मेरी प्रार्थना है आपसे, इस रिंग रोड के साथ यहाँ के औद्योगिक विकास की भी शुरुआत कर दीजिए और आज ही लॉजिस्टिक पार्क की घोषणा आप कर दीजिए। जबलपुर में लॉजिस्टिक पार्क बने, जबलपुर से पूरा पश्चिम, उत्तर, दक्षिण चारों दिशाओं में हम सामान भेज सकते हैं। इस रिंग रोड के आसपास औद्योगिक क्लस्टर हम विकसित करने का काम करेंगे। नई टाउनशिप आए और भविष्य में ये रिंग रोड जबलपुर के नौजवानों को रोजगार देने का एक नया माध्यम बन जाए और ये निश्चित तौर पर होगा। इसलिए मैं एक बार फिर आपका हृदय से स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। नए शिक्षण संस्थान आ सकते हैं, यूनिवर्सिटी जा सकती है। इंदौर में एक सुपर कॉरिडोर बना, उस सुपर कॉरिडोर के कारण इंदौर का डेवलपमेंट सुपर कॉरिडोर के आसपास, वहां I T industry हो, educational इंस्टीट्यूशंस हो, बड़ी तेजी से आए। और आज मैं पूरे विश्वास के साथ कहता हूं कि इस रिंग रोड के कारण जबलपुर इंदौर को भी पीछे छोड़ देगा। और इसलिए संभावनाएं इसके कारण अनंत है। ये केवल रोड नहीं है, दिल्ली, प्रयागराज, रायपुर, नागपुर, भोपाल, इसके कारण ये चारों तरफ, आप छह छह तरफ यहां बना हुआ माल चारों दिशाओं में जा सकता है। और इसलिए उद्योग लगाने में इसके कारण बहुत सुविधाएं होगी। यहां बांधवगढ़ है, यहां कान्हा है, Pench wild life national park है, वहां पहुंचना सुगम होगा और महाकौशल में पर्यटन की अपार संभावनाएं बढ़ेगी। टूरिज्म के साथ साथ होटल इंडस्ट्री जैसी अनेकों प्रकार की गतिविधियां प्रारंभ होगी। और इसलिए मैं इस रिंग रोड में अपार संभावनाएं देख रहा हूं। आज गडकरी जी बैठे हैं, इसलिए उनके सामने मैं नहीं कह रहा, लेकिन आज मैं आपसे पूछना चाहता हूं, बताओ पहले जबलपुर से भोपाल जाने में कितने घंटे लगते थे? अरे जोर से बताओ, अब कितने लगते हैं? जबलपुर से नागपुर जाने में कितने लगते थे घंटे, अब कितने लगते हैं? और जबलपुर से रीवा जाने में कितने घंटे लगते थे और अब कितने लगते हैं? तो एक बार फिर तालियां बजा के नितिन गडकरी जी का स्वागत कीजिए। मोदी जी के नेतृत्व में गडकरी जी के प्रयासों से यह अनंत विकास हो रहा है। और गडकरी जी देखिए, दृढ़ निश्चय के धनी तो है ही। आज मंडला में लोगों ने कहा कि ये जबलपुर मंडला रोड खराब है, इसमें गड्ढे हैं। गडकरी जी ने खड़े होके वहां उसके लिए खेद भी प्रकट किया और तत्काल ठेके सस्पेंड करके नए ठेकेदार ते होकर शानदार रोड तेजी से कैसे बने, इसकी भी उन्होंने वहां घोषणा की है। अब कल्प वृक्ष आए। वैसे तो मित्रों देखिए, कई बार न्याय नहीं होता, लेकिन जबलपुर में कितने काम हो रहे हैं आप कल्पना कर सकते हैं। राकेश जी ने आपको काम गिनाए हैं, मैं उसके विस्तार में नहीं जाऊंगा, वो सारे काम तो हो ही रहे हैं। हमारा डुमना एयरपोर्ट चार सौ इक्कीस करोड़ रुपए की लागत से बन रहा है, पांच सौ पैंतालीस करोड़ नब्बे लाख रुपए के सीवेज के काम यहां पे हो रहे हैं। तीन सौ नब्बे किलोमीटर की सीवर लाइन का काम यहां प्रगतिशील है। एक नहीं, ऐसे अनेकों, गोरखपुर कटंगा क्रॉसिंग फ्लाईओवर, उसके निर्माण का काम चल रहा है। मैं बाद में फिर विस्तार से बताऊंगा। जबलपुर वालों, अमृत फेज टू में हम सात सौ बीस करोड़ रुपए की लागत के काम और जबलपुर शहर के लिए स्वीकृत करने वाले हैं। जबलपुर के साथ पूरा न्याय होगा, पूरा न्याय होगा और विकास की दृष्टि से जबलपुर बिल्कुल पीछे नहीं छूटेगा। मैं बहुत लंबी बात नहीं करूंगा, लेकिन जब गडकरी जी आए हैं तो कुछ चर्चा तो करनी ही चाहिए। अपना भेड़ा घाट जो आता है वो देखते ही रह जाता है। अब ये भेड़ा घाट आपकी कल्पना में, बीच में राकेश जी ने कहा भी है, आइकॉनिक ब्रिज, ब्रिज के ऊपर होटल भी, भारत का तिरंगा झंडा भी, और ऐसा कि वहां सीधे रोपवे या केबल कार चले एक सिरे से दूसरे सिरे, बीच में रोपवे रोक के सीधे भेड़ा घाट से कल कल छल छल करके बहता हुआ हमारे धुआंधार को पर्यटक देख सके, तो यहाँ के पर्यटन को भी एक नई दिशा बन जाए। अरे होना चाहिए कि नहीं? जोर से बताओ, होना चाहिए कि नहीं? तो एक बार फिर तालियां बजा के गडकरी जी गडकरी जी का अभिनंदन कीजिए। कई कल्पनाएं उनके दिमाग में है। अब ये आइकॉनिक ब्रिज, ये अपने आप में एक अनूठी कल्पना है। गडकरी जी, आज आपको देख के मुझे लग रहा है कि जबलपुर के लिए और कुछ भी मांग हो जाए। ये मास रैपिड ट्रांसपोर्ट सिस्टम, देखिए हमारे जबलपुर में भी गाड़ियों से लोग आते जाते हैं, यातायात बढ़ता जा रहा है, फ्लाईओवर हम बनाएंगे, आप भी फ्लाईओवर दे रहे हैं, लेकिन अब तो धरती का उपयोग, सड़क का उपयोग करने के साथ साथ आसमान का उपयोग भी परिवहन के लिए हो जाए, केबल कार जैसी सुविधा जबलपुर को मिल जाए तो सड़क से तो यातायात जाए, हवा में भी लोग चलते हुए चले जाएं। और आप ये मत समझना कि मैं गप्प दे रहा हूं, ये संभव है, ये हो सकता है। टेक्नोलॉजी ने चमत्कार किए हैं और इसलिए हम कैसे मास रैपिड ट्रांसपोर्ट सिस्टम को आधुनिकतम बनाएं। इलेक्ट्रिक व्हीकल यहां चले, धरती पे भी चले, हवा में भी चले। और एक बात और गडकरी जी, आज मैं आपसे कहना चाहता हूं, नागपुर और जबलपुर का दिलों का रिश्ता है, आत्माओं के संबंध है। कभी तो ये सीपी बरारी हुआ करता था, हमारा जो इलाका है भोपाल वाला वो अलग था, सीपी बरार में नहीं था। वहां नवाबों का शासन था तो हम लोग कहते थे इंकलाब जिंदाबाद, तोजी चढ़े होशंगाबाद। लेकिन ये तो पहले ही स्वतंत्र हो गया था, भोपाल बाद में स्वतंत्र हुआ। नागपुर और जबलपुर को मैं मेट्रो रेल नहीं कहूंगा, आपके पास कई तरह के आइडियाज है, लाइट मेट्रो, अलग अलग के जो सिस्टम हो सकते हैं, एक बार उससे जोड़ दीजिए। सचमुच में नागपुर और जबलपुर दोनों की जनता के लिए वरदान हो जाएगा और तेजी से टूरिज्म और औद्योगिक गतिविधियां बढ़ेगी। अरे भैया हो मंजूर तो बोलो हाँ।
जोर से बोलो, हो मंजूर तो बोलो हाँ। देखो अब वो जमाना चला गया, एक सड़क बना दो, एक रोड और दे दो, अब इससे आगे बढ़ के सोचना है हमको। और नितिन गडकरी जी प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में ऐसे कल्पनाशील मस्तिष्क के मिनिस्टर हैं कि जिसके लिए असंभव शब्द कोई है ही नहीं। अब वो कहते हैं मांग लो, जितनी दम है मांग लो। और इसलिए अगर ये सौगातें मिलेगी, हमारे पी डब्ल्यू डी मंत्री ने आज आपसे मांग की है राष्ट्रीय राजमार्ग की, प्रहलाद भाई ने आपसे मांग की है हमारे दमोह को राष्ट्रीय राजमार्ग से जोड़ने की। मैं इन मांगों का समर्थन कर रहा हूं और मुझे पूरा विश्वास है हम राज्य शासन की तरफ हर संभव सहयोग करेंगे। आप इन सौगातों को मध्य प्रदेश को देंगे। अनेकों सौगातें दी है, वो बताने का समय नहीं है। हम सब नितिन जी को सुनना चाहते हैं, इसलिए आओ एक बार फिर हम हृदय से कृतज्ञता प्रकट करें। जो हमें देता है उसके लिए कम से कम धन्यवाद जी खोल के देना चाहिए। इसलिए उठाओ दोनों हाथ, फिर बजाओ ताली और अभिनंदन करो गडकरी जी का। बोलिए भारत माता की, नर्मदा मैया की, जबलपुर की जनता की, सभी भांजे भांजियों की, और हर हर नर्मदे। और मैं सोचता हूं अब बिना किसी विलंब के मैं आदरणीय गडकरी जी से प्रार्थना।